Pakistan के विभिन्न हिस्सों से कई चौंकाने वाली और अजीब खबरें सामने आती रहती है। करोड़ों रुपए की luxury high ended Bentley Mulsanne car London, United Kingdom से चोरी हो गई और Pakistan के Karachi में मिली। मैं आपको बताती हूँ कि कार वहाँ कैसे पहुँची। कार को एक पाकिस्तानी नागरिक ने London से चुराया था और एक यूरोपीय राष्ट्र के एक वरिष्ठ नौकरशाह के शाख का उपयोग करके Pakistan लाया गया था। UK National Crime Agency को सूचना मिली कि कार Pakistan में है, इसलिए उन्होंने Collectorate of Customs Enforcement को सूचित किया, जिसने छापेमारी की तो कार वहाँ मिली। चोरी के बारे में जानने के बाद UK National Crime Agency ने अधिकारियों ने भी घर पर छापा मारा और मालिक को पकड़ा। हालाँकि वे हैरान थे कि कार Pakistan कैसे पहुँची। ब्रिटेन के अधिकारी आसानी से कार का पता लगा पाए, क्योंकि Pakistan के स्थानीय मीडिया के अनुसार चोर इतने मूर्ख थे कि उन्होंने Bentley के मॉनिटरिंग ट्रैकर को हटाना या बंद नहीं किया। इससे ब्रिटेन के अधिकारी कार की सटीक लोकेशन आसानी से पता कर पाए। यह एक Luxury Car है और इसमें हाई एंडेड टेक्नोलॉजी थी जिसे चोर नहीं जानते थे। मालिक कार के लिए दस्तावेज उपलब्ध कराने में विफल रहा और अधिकारियों ने कार को जब्त कर लिया और मालिक को पकड़ लिया। उसके साथ कार बेचने वाले दलाल को भी गिरफ्तार कर लिया गया है। जमील शफी और नवीद बिलवानी दो आरोपी हैं जिन्हें अभी जेल में डाल दिया है। लग्जरी Bentley की कीमत तीन लाख डॉलर या लगभग दो दशमलव चार करोड़ रुपए से अधिक है। बहुत ही अजीब है। इस खबर को उल्लसित कमेंट्स मिली और लोग चोरों की मूर्खता पर विश्वास नहीं कर पा रहे थे।